तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आशा है कि आप लोग ठीक ही हो गए। तो आप सभी का स्वागत है एक न्यू एपिसोड के अंदर। तो वीडियो में आगे जाने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही नीचे comment कीजिएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है, क्योंकि आपका एक comment मुझे बहुत ज़्यादा ही मोटिवेट करता है और भी ऐसी नई नई वीडियो बनाने के लिए। तो ये मेरी आपसे हाथ जोड़ के विनती है कि प्लीज़ आप लोग मेरे लिए 40 comment कर दीजिएगा। अगर आप लोग 40 comment करते हो तो मैं आपके लिए अगली वीडियो जल्दी बना के लाऊंगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आपकी जो है वीडियो को। वीडियो के स्टार्टिंग में हम सैरा को देख पाते हैं जो यहाँ सो रही होती है और उसके कान एल्फ के होते हैं, लेकिन तभी सैरा होती है वो उठ जाती है और उसके कान जो होते हैं इंसानों वाले हो जाते हैं, जिसके सैरा और हार्ट यहाँ पे जो है जा रहे होते हैं एक गेट के सामने और ये बोलते कि पक्का इसके अंदर मॉन्स्टर है। तभी इनको एक आवाज़ आती है। तो हार्ट जो होता है सैरा को बोलते हैं क्या तुमने कुछ सुना? तो सैरा बोलती कि हाँ मैं सुना है। तभी हम देखते कि एक बहुत बड़ा स्पाइडर मॉन्स्टर इनके सामने आता है। तो हार्ट बोलते कि ये सारे मॉन्स्टर से बहुत ज़्यादा अलग अलग रहा है। तभी जो सैरा होती है ये बोलती कि यहाँ पे अगर हम इसे मारना है तो इसके गले के नीचे जो गोल्डन हिस्सा है उस पर यह शूट करना पड़ेगा, ये जो है इसकी वीकनेस है। लेकिन मैं चाहती हूँ कि आप यहाँ से भाग जाइए, मैं इसको हैंडल कर लूँगी। इस पे यहाँ पे हार्ट कहता है कि तुम कैसे हैंडल करने वाली हो? तो सैरा कहती है कि मैं अपनी जो हिडन पावर है उसको एक्टिवेट करूँगी। फिर हम देखते हैं कि सैरा अपने हिडन पावर को एक्टिवेट करती है और कहती है कि मेरी जो फिजिकल एबिलिटी है वो बढ़ जाएगी, लेकिन फिर भी मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि आप स्लाइम के साथ भाग जाइए, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि मैं इसको ज़्यादा देर तक रोक पाऊंगी। तभी हर्ट जो होता है अपने मैजिक का इस्तेमाल करता है और मॉन्स्टर को ख़त्म कर देता है। मॉन्स्टर को मारने के बाद जो हार्ट होता है वो यहाँ पे क्रिस्टल को उठा लेता है और सैरा बोलती है क्या ये वही मॉन्स्टर है जिसकी तुम तलाश कर रहे थे? तो हार्ट बोलते कि हाँ ये वही मॉन्स्टर है। जिसके बाद हार्ट कहते कि देखो मैं तुम्हारे सवालों के जवाब दे दूंगा अगर वो सही हुए तो। हार्ट जा रहा होता है तभी उसकी स्लाइम ग्रीन हो जाती है। तो हार्ट कहता है क्या वहाँ पे कुछ है? जिसके बाद हार्ट आता है एक जगह पे और वहाँ से एक थैली उठाता है और ये देखता है कि उसके अंदर एक अंडा है। तो जो हार्ट होता है वो उस अंडे को रख लेता है। फिर हम देखते हैं कि ये लोग बाहर की तरफ जा रहे होते हैं। दूसरी तरफ हम हार्ट की जो टीम है उसको देख पाते हैं। ये यहाँ पे स्केलेटन मॉन्स्टर से जो है फाइटिंग कर रहे होते हैं और ये इनको मार देते हैं। यहीं पे हम सैरा को देखते हैं जो बहुत सारे बंदे को एक जार दिखा रही होती है। तभी जो हार्ट होता है मौके का फायदा उठाता है और यहाँ से चुपचाप से निकल जाता है। जिसके बाद जो हार्ट होता है ये बोलता है कि मेरा जो काम है वो जब खत्म हो चुका है इस रेन में, मुझे जाना चाहिए। तभी यहाँ पे जो सैरा होती है वो आ जाती है। हार्ट बोलता है कि तुमने काफ़ी अच्छा काम किया उन बंदों का ध्यान भटका के। जिसके बाद सैरा कहते हैं कि हमें कल जो है इनाम मिलने वाला है, इसलिए मैं चाहती हूँ कि हम लोग आज ये यहीं पर रुक जाएं। तो हार्ट कहता है ठीक है, लेकिन हम लोग अलग अलग रूम में रहेंगे और आठ बजे मिलेंगे। तो सैरा कहती है ठीक है। नेक्स्ट सीन में जो हार्ट होता है वो काम कर रहा होता है और जैसे ही आठ बजते हैं यहाँ पे सैरा आ जाती है। तो हार्ट बोलते हैं कि तुम बिल्कुल टाइम पे आई हो।
यो
हार्ट बोलते हैं कि मैं चाहता हूँ कि तुम मेरी जो है यहाँ पे गार्ड बन जाओ और इसके लिए मैं तुम्हें पैसे भी दूंगा, क्योंकि देखो मुझे यहाँ पे जो विच है उसे जो है ढूंढना है और जिसके लिए मुझे गोल्डन टाउन के अंदर जाना पड़ेगा और जहाँ पे बहुत सारे जो मॉन्स्टर हैं वो होते हैं और वो मॉन्स्टर काफ़ी तगड़े होते हैं।
का है
तो ये काफ़ी अच्छा रहेगा कि एक बंदा मेरे जो है पीछे रहे और मेरी जो है रक्षा करे और यहाँ पे मैं जो है आगे के मॉन्स्टर को संभाल लूँगा। देखो अगर तुम यहाँ पे मेरे साथ नहीं आओगी तो मुझे कनाइट को हायर करना पड़ेगा और मुझे उससे तो पे करना ही है, इसलिए क्यों ना मैं तुम्हें ही पे कर दूँ और यहाँ पे जो तुम्हारी पैसों की प्रॉब्लम है वो भी जो है दूर हो जाएगी इससे। वैसे मुझे तुम्हें कुछ कहना है, मुझे माफ़ कर देना, मैंने जो है तुमको ट्रिक किया था। इसके बाद सहरा कहते हैं कि तो आपको पता चल गया। तो यहाँ पे ये बोलता है कि हाँ जब तुम सो रही थी तब मैंने देख लिया, लेकिन मुझे लग रहा था कि तुम अपनी जो असली आइडेंटिटी है उसको जो है बाहर नहीं निकालना चाहती हो, इसलिए अगर तुम नहीं चाहती हो कि यहाँ पे वो आइडेंटिटी बाहर आए तो तुम इसे सीक्रेट रख सकती हो।
था हो।
सैरा बोलती कि असल में मेरे पास जो स्पिरिचुअल पावर है और मैं एक एल्फ हूँ और जब भी मैं सोती हूँ मेरे जो कान है वो अपने आप ही एल्फ वाले हो जाते हैं और जब मैं जागी रहती हूँ तो मैं उसे कंट्रोल करके रखती हूँ।
हूँ।
लेकिन चार बंदों को यहाँ पे मेरे बारे में पता चल गया था और वो जो है मेरे पीछे पड़ गए थे, इसलिए मुझे यहाँ पे भागना पड़ा। लेकिन जब तुमने उनको जो है ख़त्म कर दिया तो मेरे लिए आसान हो गया सब। तो हार्ट कहते हैं क्या तुम सही मेरे ऊपर ट्रस्ट कर रही हो? तो ये बोलती है कि हाँ मैं तुम्हारे ऊपर ट्रस्ट कर रही हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि तुम एक वर्दी पर्सन हो यहाँ पे ट्रस्ट करने के लिए। फिर हार्ट कहते हैं कि मेरा नाम रे है, ये जो है मेरा असली नाम है, लेकिन मैं नहीं चाहता कि तुम मुझे पब्लिक में जो है ये नाम बुलाओ और यहाँ पे तुम मुझे सिर्फ हर्ट बुला सकती हो और बिना मेरे परमिशन के तुम किसी को भी मेरा नाम नहीं बता सकती हो। जिसके बाद हर्ट यहाँ पे एक जैम को देता है और ये बोलता है कि मैं तुम्हें इसी से पे करने वाला हूँ। तभी ये जैम को देख के कहती कि ये तो बहुत ज़्यादा कीमती जैम लग रहा है, आप इसे वापस ले लीजिए।
लीजिए।
हार्ट बोलता है क्या मतलब? तो यहाँ पे सैरा कहती कि ये जो है ब्लू ड्रैगन का जैम है, है ना? तो ये बोलते हैं कि हाँ तुम्हें क्या लगता है कि इसकी कीमत कितनी होगी? तो सैरा बोलती कि देखिए अगर आप इसे ओपन मार्केट के अंदर बेचते हैं तो आपको बहुत सारे जो पैसे हैं वो जो है मिल सकते हैं और ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिससे आप ऐसे ही बांटते फिरें। तो हार्ट बोलते हैं कोई बात नहीं, वैसे तुम्हें याद होगा कि तुम मुझे पब्लिक के बीच में हार्ट बुलाओगी, लेकिन अगर मैं अकेला हूँ तो तुम मुझे रे बुला सकती हो।
यो।
सैरा कहती कि अभी मेरे बारे में बहुत सारी चीज़ें जाननी बाकी हैं जो मैंने अभी तक बताई नहीं है। तो रे बोलते हैं कि मुझे उसकी कोई परवाह नहीं, वो जो है तुम्हारा पास्ट है, इसलिए मैं यहाँ पे तुमसे वो नहीं पूछूंगा। देखो अभी के लिए मैं जो हूँ तुम्हारा मालिक हूँ और तुम जो है मेरी सर्वेंट हो और इसके अलावा मुझे कुछ भी जो है तुम्हारे बारे में नहीं जानना, मेरा कोई इरादा नहीं है कि यहाँ पे मैं जो है तुम्हारे पास्ट लाइफ को छेड़ूं।
डू.
तभी हम देखते कि ये दोनों नाश्ता कर रहे होते हैं। यहीं पे जो बाकी बंदे होते हैं वो कहते कि देखो उस लड़की के पास पहले से एक सोल्जर है। रे यहाँ पे सेरा को बोलते क्या तुम फॉर्मल स्पेल के बारे में जानती हो? तो सेरा कहती कि हाँ, ये जो नाम है ये जो है गॉड ने दिया था और ये बहुत ज़्यादा तगड़ी स्पेल है और ये एशियंट स्पेल है। नेक्स्ट सीन में ये लोग यहाँ पे खड़े होते हैं और यहाँ पे सेरा बोलते कि हमारा जो इनाम है वो जो है एक बजे मिलेगा, इसलिए हम लोग अभी फ़िलहाल के लिए अलग हो सकते हैं और राइट एक बजे हम यहाँ मिलेंगे। जिसके बाद हट जो होता है जंगल में आता है शिकार करने के लिए और हम यहीं पे सेरा को देख पाते हैं जो एक पार्टी के अंदर खड़ी होती है। और फिर नेक्स्ट सीन में हम गोडेस को देख पाते हैं जो यहाँ कह रही होती है कि तुम लोगों ने स्केलेटन मॉन्स्टर से फाइटिंग करी, सही में ये जो बहुत खतरनाक रहा होगा। तभी यहाँ पे लड़की बोलती कि जो सकुरी है वो कैसी है, तो यहाँ पे गोडेस कहती कि वो ठीक है और उसका जो हाथ है वापिस आ जाएगा अब। और वैसे तुम यहाँ पे जो किनोमो का ग्रुप है उसे जो ज्वाइन क्यों नहीं करती हो? तो ये बोलती कि मैं उतने स्ट्रॉन्ग ग्रुप में काम नहीं करना चाहती हूँ, लेकिन आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, मैं हीरो के रूप में यहाँ पे सब कुछ संभाल लूंगी। तभी हम हेड को देख पाते हैं जो यहाँ कहता है कि मैं बंदों को जल्दी जो है जज कर लेता हूँ, मुझे लगता है कि वो यहाँ पे भाग गई या फिर किसी मुसीबत में पड़ गई है वो। जिसके बाद ये जो होता है मार्केट के अंदर जा रहा होता है। तभी हम देखते हैं कि एक बंदा यहाँ पे बोल रहा होता है कि वो लड़की कितनी पागल है, वो जो है यहाँ पे फंस चुकी है, अब जो है वो डार्क फॉरेस्ट के अंदर मारी जाएगी। तभी जो हेड होता है वो ऊपर देखता है और वो देखता है कि बहुत सारे जो ड्रैगन है वो जो है घूम रहे हैं। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि जो सेरा होती है वो ड्रैगन से लड़ने के लिए तैयार होती है और हम देखते हैं कि ये यहाँ पे बहुत सारे जो ड्रैगन है उनको जो है मार देती है। सेरा बोलती है कि ये तो लो लेवल के ड्रैगन थे, लेकिन हाई लेवल के ड्रैगन तो और खतरनाक होंगे। जिसकी वजह से सेरा होती है वो जो होती है आगे बढ़ रही होती है ड्रैगन को मारने के लिए। तभी एक बंदा यहाँ पे जो है आ जाता है और ये बंदा जो होता है एक लात मारता है जिसे सेरा नीचे गिर जाती है। तो ये जो बंदा होता है ये सेरा के साथ जबरदस्ती कर रहा होता है। तभी हम देखते हैं कि यहाँ पे रे आ जाता है और अपने फ्रीजिंग स्किल का इस्तेमाल करता है और इनको रोक लेता है और फिर इनके ऊपर पॉइजन स्किल का इस्तेमाल करता है और इनको ख़त्म कर देता है। जिसके बाद सेरा कहते हैं कि ये रहे तुम्हारे पैसे और यहाँ पे हमारा जो कॉन्टैक्ट है वो जो है ख़त्म हुआ, क्योंकि अगर मैं तुम्हारे साथ रहूँगी तो यहाँ पे तुम मुसीबत में पड़ जाओगे। तो रे बोलता है कि मुझे उसकी कोई परवाह नहीं, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। अब यहीं पे एपिसोड ख़त्म होता है, मिलता हूँ अगले एपिसोड में, जब तक के लिए बाय बाय।